Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Premier Energies limited guys, इस ipo का डे थ्री का सब्सक्रिप्शन ओपन होने जा रहा है, जानेंगे लाइव सब्सक्रिप्शन स्टेटस दो दिन में कितना था, gmp कितना चल रहा है, लिस्टिंग कितना मिलेगा, लास्ट डे है तो फाइनल डिसीजन क्या होना चाहिए, अप्लाई करें या फिर नहीं, इन सभी पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस ipo जो है ट्वेंटी सेवन्थ अगस्त को ओपन हुआ था ऑन ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त, आज के दिन क्लोज किया जा रहा है twenty eight hundred thirty point four crore का बुक बिल्ड इशू ipo, जिसमें से twelve hundred ninety one point four crore का फ्रेश इशू two point eight seven crore shares का इशू कर रही है और ऑफर फॉर सेल 1539 करोड़ का 3.42 करोड़ शेयर्स का इशू कर रही है। अलॉटमेंट डेट फाइनलाइज किया गया है थर्टीथ अगस्त का, थर्ड सितंबर का लिस्टिंग डेट है, एनएसई बीएसई दोनों में लिस्टेड किया जाएगा। 427 टू 450 रुपीज़ पर शेयर के प्राइस बैंड, 33 शेयर्स के लॉट साइज और इसमें एम्प्लॉय डिस्काउंट दिया गया twenty two rupees पर इशू प्राइस का एम्प्लॉय डिस्काउंट दिया गया। Kotak Mahindra capital company, JP Morgan India private limited, ICICI securities limited इसके लीड मैनेजर है, के फिनटेक रजिस्ट्रार है। प्रोमोटर होल्डिंग की बात करेंगे तो प्री इशू 72.22% का, पोस्ट इशू 66.03% का होल्डिंग देखने को मिल जाएगा। एंकर इन्वेस्टर से 846.12 करोड़ का फंड रेज कर चुका है। अगर सब्सक्रिप्शन की बात करेंगे तो क्यूआईबी से 1.37 टाइम का, जो कि फुल्ली सब्सक्राइब किया गया, एचएनआई से 19.35 टाइम्स का ओवर सब्सक्राइब है, रिटेल में 4.37 टाइम का ओवर है, लेकिन एम्प्लॉय में 7.11 टाइम का ओवर सब्सक्राइब है। गाइस यहाँ पे क्यूआईबी फुल्ली सब्सक्राइब कर चुकी है, एचएनआई बहुत ही स्ट्रॉन्ग सब्सक्राइब है, रिटेल में और एम्प्लॉय में ओवर सब्सक्राइब देखने को मिला है, टोटल है 6.72 टाइम्स का, एक अच्छी ओवर सब्सक्रिप्शन देखने को मिला, उतना कोई खास नहीं, लेकिन फिर भी गाइस ओवर सब्सक्राइब देखने को मिल रहा है। gmp की बात करेंगे 396 रुपीज़ का gmp ट्रेंड कर रहा है, जिसके अकॉर्डिंग 88% का एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग डेब्यू करने जा रहा है गाइस, बहुत ही स्ट्रॉन्ग लिस्टिंग मिलने जा रही है। बिजनेस की बात करेंगे तो अप्रैल 1995 में इनकॉर्पोरेट किया गया था। इंटीग्रेटेड सोलर सेल और सोलर पैनल का मैन्युफैक्चर करती है, जिसमें कंपनी के प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में गाइस इंक्लूड है cell, solar module, monofacial molecules, bifacial modules और EPC solutions and O and M solutions. Company के पास 5 मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स और सभी हैदराबाद तेलंगाना में है। और इसके क्लाइंटेल की बात करें तो NTPC, Tata power solar system, Panasonic life solutions और Continuum, Shakti pumps, first energy, blue pine energies और लुमिनस, हार्टेक सोलर हो गया, green infra wind wind energy है जो कि सब्सिडरी है same corp green infra limited का, माधव इंफ्रा प्रोजेक्ट्स हो गया, solar square energy, Exitech energy India private limited इसकी क्लाइंटेल है, क्लाइंट्स है जो किसके पास आते हैं। और कंपनी का थर्टी फर्स्ट जुलाई ट्वेंटी फोर की डेटा के अकॉर्डिंग, इस बार के अकॉर्डिंग ऑर्डर बुक टोटल था 5926 करोड़ का, जिसमें से non D C R solar modules के लिए 1609 करोड़ का ऑर्डर्स था और D C R solar modules के लिए 2214 करोड़ का ऑर्डर था, सोलर सेल्स के लिए 1891 करोड़ का ऑर्डर था और ईपीसी प्रोजेक्ट्स के लिए 212 करोड़ का ऑर्डर था। और कंपनी प्रोडक्ट्स को यूएसए, हांगकांग, South Africa, Bangladesh, Norway, Nepal, France, Malaysia, Canada, Sri Lanka, Germany, Hungary, UAE, Uganda, Turkey, South Korea, China, Taiwan, Philippines जैसी अलग अलग कंट्रीज़ को प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट कर रही है। जून 24 के अकॉर्डिंग 1447 एम्प्लॉयज़ टोटल कंपनी में थे और 3278 कॉन्ट्रैक्ट लेबरर्स थे। फिनेंशियल की बात करेंगे तो 22 में 767 करोड़ का रेवेन्यू, 14.4 करोड़ का लॉस, 23 में 1463 करोड़ का रेवेन्यू, लॉसेस है 13.3 करोड़ का। देखिए 22 23 तक कंपनी का परफॉर्मेंस स्टैटिक था, एक बहुत ज़्यादा लॉसेस फेस किया, लेकिन 24 में 3171 करोड़ का रेवेन्यू, 231 करोड़ का प्रॉफिट। फर्स्ट क्वार्टर 25 में 1668.7 करोड़ का रेवेन्यू और 198.1 करोड़ का प्रॉफिट है। लेकिन कंपनी जो है 24 से बहुत ही स्ट्रॉन्ग जब बूस्ट देखने को मिला, मतलब प्री ipo ईयर से कंपनी का परफॉर्मेंस बहुत ही स्ट्रॉन्ग देखने को मिला है, जो कि इंडिकेट कर रहा है इसकी कंपनी जो आगे अच्छी कमिंग ईयर्स में ट्रेंड्स को उसी तरह इंडिकेट कर रहा है कि मेंटेन करेगा। रिसेंट परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग जो डेटा दिखा रहा है, जो कि फर्स्ट क्वार्टर में बहुत ही स्ट्रॉन्ग जंप देखने को मिला है। और अगर कुछ और इसकी पॉइंट की बात करें तो स्टिफ कंपटीशन फेस कर रही है डोमेस्टिक ही नहीं बल्कि इंटरनेशनल सोलर कंपनीज के द्वारा, जो कि मार्जिन प्रेशर लगाया जा सकता है। सिग्निफिकेंट पोर्शन ऑफ रेवेन्यू कुछ की क्लाइंट से जनरेट करती है, जिसके कारण potential revenue concentration risk create lead कर सकती है। और सोलर इंडस्ट्री भी जैसे ये गवर्नमेंट पॉलिसी इंटेंसिव इंसेंटिव से बहुत ज़्यादा डिपेंड होता है, जिसके कारण अगर कोई चेंज होता है तो उसकी वजह से बिजनेस ऑपरेशन को इम्पैक्ट कर सकता है। रॉ मटेरियल्स के अवेलेबिलिटी पर अगर डिपेंडेंसी बहुत ज़्यादा, इसके कारण प्राइस फ्लक्चुएशन के कारण गाइज प्रॉफिटेबिलिटी को इम्पैक्ट कर सकता है। ग्लोबल इकोनॉमिक डाउनटर्न या मार्केट इंस्टेबिलिटी होता है तो उसकी वजह से जो एक्सपेंशन प्लान कंपनी लेकर आई और फाइनेंशियल परफॉर्मेंस जिस तरह से ग्रोथ किया है अफेक्ट कर सकती है। वहीं अगर हम बात करेंगे गाइस कंपनी का ऑब्जेक्टिव का, तो इसका एक सब्सिडरी है Premier Solar Energies Global Environment Private Limited. इसमें कंपनी Investment करना चाहती है, जिससे कंपनी एक चार giga watt solar T PV TOPCon cells, चार giga watt solar PV TOPCon module का जो है सो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी सेटअप करना चाह रही है हैदराबाद तेलंगाना में, और इसके लिए स्टैब्लिश करना चाहती है, इसमें पार्ट फिनांस करना चाहती है और जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए ipo लगेगा। मतलब कि एक एक्सपेंशन प्लान लेकर आई जिसमें कंपनी एक्सपेंशन के लिए जो है फंडिंग चाहती है, एक्सपैंड करना चाहती है, सेटअप के लिए एक मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी सेटअप करने के लिए जो है कंपनी फंडिंग चाहती है और इसी के लिए ipo लेकर आई है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए ना तो गाइस कंपनी 25 के फर्स्ट क्वार्टर के सुपर अर्निंग के अकॉर्डिंग गाइस प्राइस में थोड़ा सा ज़्यादा रखा गया, लेकिन ये पूरी तरह से प्योर लॉन्ग टर्म कंपनी है। अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो लॉन्ग टर्म में आप इसको बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। लिस्टिंग में बहुत स्ट्रॉन्ग मिला तो लिस्टिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मीडियम टर्म शॉर्ट टर्म के लिए आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल कंपनी है। 23 तक लॉसेस हुआ था, लेकिन 24 से बहुत ही स्ट्रॉन्ग जंप हुआ है। तो हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.